मित्रो जय माता दी आप देखे रहे हैं धर्मसिक्छा धर्मसिक्छा मैं रोज की तरह एक बड़ फिर से मैं जीर हूँ आज का संपूल रासी फल लेकर आज है सुमवार यानि के साथ फरवरी दोचार अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संबत दोचार अ है तो दोबान फिर भर्णी नेचत्रारंब हो जाएगा वरत्तिवार में आज है सीतलास्ट सश्टी का वरत्त साथी रईयु योग आज रात्री के 9 बचकर 19 मिर्ट तक रहने वाला है वित्रो गर आपको आज का पंचांग और विश्तार जाना है एक-एक मौर्तों गया में जान सकते हैं आज के संपून रासिफल के वीडियो में हम जाने वाले कुल 12 रासियों का आज का रासिफल साथी हम जानेंगे आज का सुब समय असुब समय दिसा सूल सुब खादे रासी नुसार क्या खादे बदात आपके लिए सुब रहेगा रासी नुसार कुण सा रंग आज को बताना राम करूँ उससे पहले आए एक नेजर डाले आज के गरहों की स्थेती पर क्योंकि गरहों की स्थेती पही पूरा का पूरा रासि पहल निर्भड करता है आज चंद्रमा मेलसासी में, राहु विरिसासी में, केतु विश्चिक रासी में, मंगल सुक्रदोनो एकसाद धनु रासी में, बुद्ध सनी और सुर्य तीनो एकसाद मकर रासी में, गुरु कुम रासी में विराजित है तो इन्ही सभी गरहों का मिलाद लाल आज के रासी फल्म हम जानेंगे तो आज ये बात करेंगे पहली रासी मेल सासी की मेल सासी मचंद्रमा आज पर्था मस्थान में विराजित है जिसके फ्लस रूप आज आपको आपके दोस्तों का सहीयोग पराप्त होगा आज कोई भी निर्ने भावगता वसनाले ऐसे निर्नेों से आप परिशानी में पर सकते हैं बेरोजगार जात्कों को रोजगार की प्राप्ती हो सकती है आपको आज भागे का साथ भी मिलेगा परिवार के किनी दो सदस्यों के बीच मन मोटा उबर सकता है अगर आज पूरे परिवार के साथ कोई धार्मिक कारे करते हैं तो उसमें आपको सफलता भी मिलेगी आज आपको आपके सहकर्मियों का सहियो प्राप्त होगा लेकिन ध्यान रहे वह आपके काम का केडिट भी लेने का प्रियास करेंगे आज किसी सुनी सुनाई बातों पर आँख मूंद कर भरोसा ना करें सच्चाई को परखें तब ही आगे बरें व्यापार और धन की बात करें तो व्यापारियों के लिए आज कोई भी निर्ने बहुती सोच समझ कर लेना चाहिए किसी अचानक से आई चुनोतियों का सामना आपको करना पर सकता है तो इसके लिए पहले सही सचेत रहें अगर कही निवेस करने का मन बना रहें तो एक बार अनभवी लोगों की सलाह जोड लें कज लेने से आज बिलकुल भचें विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बना कर मेनत करें सफलता मिलेगी आपको स्वास्थ की बातकेट आज आपको अपने स्वास्थे के परती सचेत रहना चाहिए जिन जातकों को हाई ये लो ब्लेट पेसर की सिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस करेंगे प्रेम समंध की बात करेंगे तो आज आपके जीवन साथी के साथ आपकी नोगशोंग भी हो सकती है बाद में सब कुछ ठीक हो जाएगा और वह जातक प्रेम समंध में कोई भी नया रिस्ता बराने से पहले सामने वाले को जरूर पड़क है आज आपके प्रेम समंधों में किसी प्रकार के चिंतावत्पन हो सकती है आज के लाखाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरं केसरिया रंग लकी नमबर 4 रहने वाला है बात करेंगे विरिश्रासी की विरिश्रासीम चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपका मन आत्मिस्वास से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नकारत्मख विचार भी आ सकते हैं छोटी मोटी परेशानिया आएंगी लेकिन उन परेशानियों पर विजय प्राप्त करने की कोशिस करें कुछ नए विचार आपके लिए फायदे मन सावित हो सकते हैं आज अगर आप किसी की मदद करते हैं तो उसका फाइदा आपको भी कही न कहीं मिलेगा बिना जांच परताल किये किसी वेबसाई या कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक छर्टों बिल्कुल भी ना करें इससे आप मुस्किलों में पर सकते हैं व्यापार और धनकी बातकेट आज आपको व्यापार में लाब होगा व्यापार में जो भी आपके परतिदोंदी है आज उन पर आप विजयपराप कर सकते हैं जो जातक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए भी आज के अच्छा रहने वाला है आपके senior area boss आपके कारी से प्रभावित हो सकते हैं लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने boss के सामने खुद की पैर भी ना करें इससे आप negative में जा सकते हैं व्यापपार और धन के बाद बात करेंगे विद्यार्थी की स्वास्त की बात करेंगे अपने जीवन साथी पर थोपने से आज कलह की स्थिती उत्पन हो सकती है अपने जीवन साथी को बराबर काधिकार दे इससे आपके समंध मधूर बने रहेंगे आज के नकर हरी सबजियां खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग सुनारारंग लगी नम्मर एक रहने वाला है बात करेंगे मिथुन रासी की मेथुन नसीम चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपको आपके छोटे भाईबानों का सहयोग प्राप्त होगा आज किसी जरुदत्वन व्यक्ति की मदद जरूर करें इससे आपको भी जीवन में फायदा होगा आपके पिता या उच्चा दिकारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा सामाजी कारियों में आपकी रूची बनी रहेगी मन में नएने विचार हैंगे इन विचारों को सहेज कर अपने जीवन में आगे बनें स्वादिष्ट भोजन का अनंद आप उठा पाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा बेजाने के या धार्मिक कारिक करने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गलत फेहमी के कारण आपके और आपके प्रियेजनों के बीच लराई जहकरे हो सकते हैं तो यहाँ पर आपको साथानी परतनी चाहिए व्यापार और धन की बात के अज आपको आपके केरियर में सफलता की प्राप्ती होगी आज आपको अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे आर्थिक मामलों में आपको सफलता की प्राप्ती होगी परिवार के किसी व्यक्ति से आपको धनलाब भी हो सकता है जो दातक नोकरी कर रहे हैं उनको ऑफिस में ऐसे लोगों से साधान रहना चाहिए जो उनके दोस्त तो हैं लेकिन उनकी चबी विगारने की कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थी की बात करेंगे तो विद्यार्थियों के लिए आज कर भी मिलाजला रहेगा पढ़ाई से आपका मन भठकेगा ऐसे में अपने लक्ष का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा भी होगा स्वास्ते की बात करेंगे तो आज आपका स्वास्ते अच्छा रहने वाला है चुस्ती और फूर्ती का अनभव करेंगे लेकिन आपको मौस्पी विवाणियों से सचेत भ्याज रहना चाहिए प्रेम समन्त की बात करें तो आज आप जीवन साथी के साथ समय विताएं इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा आज करेंगे चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग कीरीम कलर लकी नमर पांच रहने वाला है बात करेंगे करकरासी की करकासिम चंद्रमा चोथे अस्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज किसी पर भी अपनी बाते थोपने की कोशिश ना करें आपको यहां से नुकसान हो सकता है आपके दोस्तों के साथ अच्छे समझ बना के रखने का आपको प्रियास करना चाहिए उनसे लड़ाई जहरे की समावना बन रही है सांती सागर काम लेंगे तो आपके बहुत सारे काम भी बन सकते हैं अपने लगना और आत्मिस्वास से आप अपने कारियों को बहतर धंग से कर पाएंगे जोह तक मीडिया से जुरूए हुए हैं उनको आज अच्छे दिन का समना करना पर सकता है व्यापारों धन की बात कें तो आज आप साहस और प्राक्रम के बल पर अपने कारे छेत में स्थिति को सुधार सकते हैं आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा यस और किर्थी में वर्धी होगी आपके व्यापार में तेजी देखनी को मिलेगा अपने काम पर फोकस रहें इससे आपको फायदा होगा नोकरी करने वाले जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से मत्भेद यहां पर बढ़ सकते हैं तो यहां पर साधानी निश्ची तोर पर बढ़तनी चाहिए आपको अपने फिजल खर्चों पर भी नियंतर रखना चाहिए विद्यार्थी की बात के तो आज विद्यार्थियों को सिक्षा के छेतर में सुबफलों की प्राप्ती होगी तो डट कर मेहनत करें स्वास्त की बात करें जिन जातकों को जोरों का दर्द रहता है उन्हें आज परेशानी हो सकती है आज आपका ब्लड प्रेसर नॉर्मल रहेगा व्यायाम करें योग करें इससे आपको स्वास्त में फायदा भी होगा प्रीम समंद की बात करें तो आज आपके आज का सुबरंग सभी परकार के चम की लिए रंग लखी नम्मर चार रहने वाला है बात करेंगे सिंग रासी की सिंग रासीम चंद्रमा पांच में अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपको कई परकार के परेसानियों से मुक्ति मिल सकती है कलात्मक कारियों में आपकी रुची बढ़ेगी आपके व्यक्तित में सकारात्मक बदलाव आ सकता है आज अपनी माता के साथ कुछ समय जोर बिताएं और उनकी मन इस्थिती को समझें इससे आपको असीम मन की सांती प्राप्त होगी यदि आप साधी सुदा है तो आपके सोस्राल पक्स से किसी के साथ वादव्याद हो सकते है तो यहाँ पर साभानी जरूर बरतनी चाहिए आपको आज अपने बच्चों की परहाई को लेकर थोड़ी चिंतित रह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रुची समझनी होगी, बच्चों को उनके केरियर के परति प्रेरीद भी करें व्यापार और धन की बात करें, तो व्यापारियों के लिए आज के अच्छा रहने वाल है, आपके आत्मिस्वास में विर्दी होगी, जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा आज किसी जरत्मन व्यक्ती को धन का दान जरूर करें, नोकरी करने वाई ज्यातकों के लिए आज के इन सामाने रहने वाल है, नोकरी में परिवर्तन करने का मन आपका हो सकता है कुछ ज्यातकों को सट्य बाजी साहच लाब भी हो सकता है विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों का मन चंचल रह सकता है अपने आपको सोचल मीडिया और मुवाइल फोन से थरदूर रखें अब आपको अपने केरियर के परती सचेत हो जाना चाहिए सौस्था की बातके आज आपको अपने किसी परकार की चिंता रह सकती है मन असान्थ भी रहेगा जुजातक पहले से बीमार है उन्हें अपने स्वास्त का जियाध धियान रखना चाहिए प्रेम समन्त की बातकेद आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथी पर किसी परकार का सक करने से पहले सच्चाई को जानने की कोशिश करें अगर आप लंबे समय से प्यार के जहार की सोच रहें तो यह समय आपके लिए अच्छा सावित हो सकता है आज के निगर हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा कारी छेत में परिवर्थन का मन भी आपका हो सकता है आप आज वानी की मधूर्ता से बहुत सारे कारियों को लिप्टा सकते हैं अगर आप अपनी वानी पर अंकुस नहीं लगाएंगे तो बहुत सारी लोगों के आक्रोष का सामना आपको करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको आज प्राप्त हो सकता है आपके परिवार की पर्तिष्ठा बरहेगी अगर कुछ नया कारी आरम करना चाहते हैं तो इसमें कुछ समस्या उत्पन हो सकती है मन में किसी प्रकार के चिंताएं रह सकती है व्यापार और धन की बात करें तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है पिछले कर्ज को अभी आप चुका पाएंगे व्यापार में कर लग कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अब अतियावस्यक हो गया है इससे वरना बहुत ज़्यादा हानी का सामना आपको करना पर सकता है विद्यार्थी की बात करेंद विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा प्रेम समंध की बात के तो आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा, जीवन साथ ही को समय दे और उसे समझे, इससे प्रेम समंध में नई उर्जा का संचार होगा, लेकिन प्रेम समंधों में सोच समझ कर आगे बढ़ें, किसी तीसरे व्यक्ति के वज़े से आपके प्रेम समंधों में दरारुत पन ना होने दे, आज के नगा गेहूं से बनीवी जीए खाएंगे, तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग गुलाबी रंग, लकी नम्मर छे रहने वाला है, बात करेंगे तुलारा से की, तुलारा सीम चंद्रमा सा जोड़ लें, आपके मन में आज कोई नकारत्मक विचार आ सकते हैं, जिससे आपका कारी परभावित हो सकता है, आज आज आपकी बोली गई बातों को आपके परती दोंद्यों दोरा तोर मोड़ कर पेस किया जा सकता है, तो कुछ भी बोलते समय साभधानी बढ़ते हैं, क व्यापार और धन की बात करें, तो व्यापार की दृष्टी से आज के आपके लिए अच्छा रहने वाला है, जो या तक व्यापार करते हैं, उन्हें व्यापार में लाभ हो सकता है, समान व्यापारियों के बीच आपकी परतिष्ठा बढ़ेगी, आवे सकता होने पर आप आपके भाईवालों से आर्थिक मदद भी मिल सकती है, नोकरी करने वारी जातकों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है, ओफिस में सहकर्मी और सिनियर के बीच आपका मान समान बढ़ेगा, विद्यार्थी की अगर बात करें, तो आपको लक्ष की प्राप्ती के आपके लिए ज्यादा मेहनत करने की आवे सकता है, ज्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ती होगी, स्वास्त की बात करें, स्वास्त के देश्टी से आज करने कुली मिला के आपके लिए अच्छा रहने वाला है, किनी किनी जातकों को किसी प्रकार के चि की लिए रंग लकी नम्मर आठ रहने वाला है बात करेंगे विश्ची ग्रासी की विश्ची ग्रासीम चद्रमा आठ में इस्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज आपको परिवार जनों का पूरा साथ मिलेगा खास करके बड़े भाई बहनों से माता पिता से भी कु समंधियों से परोसियों से किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी आज मिल सकता है लेकिन किसी नए पर भरोसा करने से पहले उसकी जांच ज़रूर करें आज आपके जिद्दी रवईये की वज़से आपको कुछ नुकसान हो सकता है तो कल्पनाओं के पीछे ना दो कराएं नहीं बलकि इसका सामना डटकर करें आज किसी से पैसे उधार लेने से भी बचें आज करद लिएगे पैसे आप जल्दी से चुका नहीं पाएंगे जूजा तक नोकरी कर रहे हैं उनको सहकर्मियों के साथ समन्द विगरते हुए देखे जा सकते हैं आज आपके सहक को बरबाद करने से बचें समय का एक-एक पल महतपूर्ण है उस पल का लाव दो उठावें अभी अपना ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपने पढ़ाई परी लगावें स्वास्त की बात के आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा लेकिन आपको अपने स्वास्त का ध्यान फिर भी रखना चाहिए तले, भुने और मसायदार खानों से दूर रहना चाहिए प्रेम समन्द की बात का जीवन साथी से हलकी नोगजों के बाद अच्छे समन्द भी बनेंगे आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है लेकिन पार्टनर का चुनाव करने में साध्वानी बढ़ते हैं प्यार के जार करने से आज बचे हैं आज के निगर गुर खाते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग आस्मारी रंग लखी नमबर रहने वाले आज का पांच बात करेंगे अब धनु आसी की धनु आसीम चंतरबा नौवे अस्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे धंक से रख पाएंगे जिसके फ्लसुप आपके चाहने वालों की संख्या में विर्दी भी होगी आज आप रादनीति से अगर जुरे हुए हैं तो उसका भरपूर लावे भी आपको मिलेगा आपके संतान का सहयोग भी प्राप्त होगा कोई पुराना फसा हुआ रुका हुआ काम आपका पूरा हो सकता है सरकारी कारियों से आपको लावे भी मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा आज आप मानसिक सांती का अनभव करेंगे कुछ जातक किसी अग्यात भाय से अजपरेसान भी रह सकते हैं व्यापार और धन की बात करें चाहिए व्यापार करते हो जौब करते हो आपके अधिनस्त करमचारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा किसी करीबी मित्रिया सगे समंध्यों की मदद से व्यापार में लाब भी हो सकता है आज आपके व्यापारिक परतिदंदी आपको व्यापार में नुकसान पहुचाने की कोशिस कर सकते हैं लेकिन व्यापार में आपकी स्थिती अच्छी बनी रहेगी। जिन जातकों को मकान या गारी की तलास है, उनकी तलास पूरी हो सकती है। जो जातक नोकरी कर रहे हैं, उनके लिए भी आजके न अच्छा रहने वाला है। ऑफिस में कोई नई जी मितारी आपको दी जा सकती है, आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं। बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आजके न अच्छा रहने वाला है, जो विद्यार्थी परत्योगता परिख्छा के तैयारी कर रहे हैं, उन्हें सफलता मिल सकती है। बात करेंगे स्वास्तिकी, तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, मानसिक सांति का अनभव करेंगे, मौसमी विवानियों से बच कर रहे हैं, प्रेम समंध की बात करें, प्रेम समंधों को सुधरिड बनाने के लिए, आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं, सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग सफेद रंग, लखी नम्मराज का एक रहने वाला है, बात करेंगे मकर रासिकी, मकर रासिम चंद्रमा दसमें अस्थान में विराजित है, जिसके प्रसुप आज आपके कारी छेत में आपको सम्मान की प्राप्ती होगी, लेकिन संतान के तरफ से थोड़ी चिन्ता भी रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान रखें, घर में कहला का माहौल बन सकता है, आज आप आत्मिस्वास से भरपूर रहेंगे, परन्तु पिता के स्वास्ते से थोड़ाचिन्तिद भी रह सकते हैं, बात करेंगे व्यापार से चुनोती मिल सकती है, आज आपके खर्च भी ज़्यादा हो सकते हैं, तो फिजोल खर्चों पे नियंतरन रखें, विद्यार्थी की बात करेंगे तो आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भटका सकते हैं, मौईल फोन में ज़्यादा समय वरबाद ना करें, आपके लिए अच्छा रहेगा, प्रेम समन्ध की बात करें, प्रेम समन्धों के लिए आज करें अच्छा रहने वाला है, जीवन साथी के साथ आज आप समय अच्छा बिता पाएंगे, साथी आप यह भी जान पाएंगे, कि आपका पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है, आज करनकर उड़त की डाल खाते हैं तो आपके रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग लाल रंग लकी नमर 9 रहने वाला है बात करने आप कुमरासी की कुमरासीम चंदरमा 11 वे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप जो मेहनत आपने बीते दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा जिसके करन आपके आत्मिस्वास में बिर्दी होगी आज आप कोई भी नया कारी करने के पेरिद भी रहेंगे और इस नए कारी में आपको सफलता भीनी मिलेगी नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संभव है आपको कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पर सकता है लेकिन अगर आप अपनी बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में आपको सफलता प्राप्त होगी आज आपके धहरी में कमी आ सकती है जिसके कायन आपके कारी बिगर सकते हैं व्यापार और धन की बात करेंगे तो आज आप अपने बात करने की छमता और काम करने की छमता से व्यापार में बिर्धी कर पाएंगे आपकी आए में बढ़ोतरी होगी जुरा तक नोकरी कर रहे हैं उनके सीनियर अधिकारी उनसे परसन न रहेंगे आज किसी को गर्ज देने से बिलकुल बचें अगर कोई बहुत जुरतमन व्यक्ति ना हो तो उसे पैसे उधार ना दें ऐसे पैसे आपके क्योंकि डूब सकते हैं विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों के लिए आज के नच्छा रहने वाला है आज आप अपनी पढ़ाई के लिए अनुकूल इस्थिका अनभव करेंगे तो ऐसी इस्थिति का लाभ जोर उठावे ज़्यादा अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे स्वास्त की बातकर आज अपने खानपान का ध्यान रखें पेट से समंदित किसी दिक्कत का सामना आपको करना पड़ सकता है तो अपने स्वास्ति का ध्यान जोर रखें प्रेम समंद की बात करें छोटी छोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी से अज उलज सकते हैं एक दूसरे से वाद व्याद की स्थिति उत्पन हो सकती है लेकिन यह सब होने के बावजूद आपके रिष्टे मधूर बने रहेंगे जीवन साथी या प्रेमी प्रेमिका के साथ समय बिताएं इससे आपके समंद अच्छे बनेंगे आज करेंगा चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब हरेगा आपके लिए आज का सुबं गुलावी रंग लकी नमर पांच रहेगा बात करेंगे मीन डासी की मीन डासीम चंदरमा बारहवे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप जो आतक किराई के मकान में रहते हैं उनके मकान मालिक के साथ समन भी गर सकते हैं तो यहाँ पे साधानी जोड बरते हैं आज आपको संतान के तरफ से खोसी हो सकती है, परिवार में सकारतमक बातावरन इसकारन बनेगा, किसी पुरानी समस्या का अंत भी संभव है, आपके आत्मिस्वास में कमी आ सकती है, साथ ही अपने वानी पर नियंतन रखें, क्योंकि आज आपके लराई जहगरे की योग भी बन रहे हैं, ओफिस में आपके सीनियर आपको किसी काम को लेकर आज उकसा सकते हैं, धैरी से काम ले या एक सोची समझी साजिस भी हो सकती है, व्यापार औधन की बात के तो आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पर सकता है, आज आप किसी के साथ पार्टनर्शिप पर व्यापार करते हैं, तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाब में ले जा सकते हैं, अगर अच्छी योजना बनाएंगे और उस पर आप अमल भी करेंगे, तो आप अपने हानी को लाब में बदल सकते हैं, विद्यार्थी की बात करें, तो विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा, पढ़ाई के अलावा अन्य चीज़ों में समय बरवाद ना करें, अपने पढ़ाई पढ़ी ध्यान लगावें, सिक्षा के छेत में विद्यार्थियों का दिक्कत का सामना करना पर सकता है, विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थियों का मन असान्त र प्यार की जार करने के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है आज के लिए दूद से बनीवी चीने खाएंगे ताब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग औरेंज कलर लखी नमर छे रहने वाला है तो मित्रु यह था आज के 12 रासी का रासी फल अब ज बचकर 28 मेर लेकर 9 बचकर 50 मेर तक इस समय में कोभी नया कारी आड़ाम करेंगे तो उसमें आपको उसा बलतात लग सकती है दिसासूल आज पूरु दिसा में रहने वाल है पूरु दिसा में किसी भी खास प्रियोजनसी आतर ना करें यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है और सुब खा दे ऐसा कुछ नहीं है आज क्योंकि आज सोमवार है दरपन देखकर यहाथा आरम करेंगे तो आपके कारी बनेंगे आज तो मितलों यहाँ पर मैंने आपको आज का संपून रासी भल बता है कल के संपून रासी भल के लिए जूरे रहे है धरमसिक्छा के साथ और देखते रहे है धरमसिक्छा जै माता दी